क्या गया सात y equal to पैंतीस, y equal to पैंतीस बटे सात पाँच, y की वैल्यू आ गई पाँच। हेलो बच्चा लोग, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MOHIT ki PAATHSHALA में। आपके MOHIT सर आ चुके हैं आपके लिए एक और इम्पोर्टेंट प्रश्नावली लेके। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं प्रश्नावली तीन पॉइंट तीन class tenth mathematics. आज के इस वीडियो में खास क्या है, प्रश्नावली तीन पॉइंट तीन में हम लोग सीखने वाले हैं प्रतिस्थापन विधि क्या होती है, उसको हम किस तरह से यूज करते हैं और प्रतिस्थापन विधि का यूज करके हम लोग x और y की वैल्यू किस तरह निकाल सकते हैं। प्रतिस्थापन विधि जिसे हम लोग इंग्लिश में substitution method कहते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि ये प्रतिस्थापन विधि होती क्या है और इसको यूज किस तरह करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक बिना आपका टाइम वेस्ट किए। तो जैसा मैंने आपको बताया कि हमारा जो आज का टॉपिक है वो है प्रतिस्थापन विधि। आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं किस तरह से हम लोग प्रतिस्थापन विधि, जिसे हम लोग substitution method कहते हैं, उसका यूज करके प्रश्नावली तीन पॉइंट तीन को हम किस तरह सॉल्व कर सकते हैं। प्रश्नावली तीन पॉइंट तीन में वैसे तो तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, बट इसके सब पार्ट्स को मिला के हमारे पास टोटल वहां पे तेरह क्वेश्चन बनते हैं। तो उन तेरह क्वेश्चन को हम लोग बारी बारी से सॉल्व करने का ट्राई करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं प्रतिस्थापन विधि के बारे में। तो प्रतिस्थापन विधि को समझने के लिए हम लोग एग्जाम्पल की हेल्प लेंगे, तो इससे आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगा। देखो ये हमारा समीकरण एक है, ये समीकरण दो है, ये बुक में दिया है उदाहरण। ओके, प्रश्नावली तीन पॉइंट तीन के स्टार्ट होने से पहले ये जो उदाहरण है उसमें दिया हुआ है। इस तरह से आपके पास हर क्वेश्चन में दो समीकरण दिए हुए होंगे। आपने करना क्या है, दोनों में से आपने देखना है कि सबसे जो इजी समीकरण है, जो आपको आसान लग रहा है वो कौन सा है। अगर हम दूसरे समीकरण को ध्यान से देखें, ठीक है, अगर हम यहां से दो y को दूसरी तरफ ले जाएं तो x की वैल्यू आ जाएगी इन टर्म्स ऑफ y, ठीक है, x is equal to तीन माइनस दो वाई। ऐसे ही करना आपने हर क्वेश्चन में, या आपने x की वैल्यू निकालनी है इन टर्म्स ऑफ y या y की वैल्यू निकालनी है इन टर्म ऑफ x। जैसे अगर आप यहां से y की वैल्यू निकालना चाहते हो तो दो y is equal to तीन वैसे रहेगा, सिर्फ x दूसरी तरफ से आएगा। बट आपने देखना क्या होता है कि जो सिंपल टर्म होती है, x के साथ कोई भी नंबर नहीं है, ओनली वन है ना, ठीक है, यहाँ पे कोई सात नहीं है, कोई पांच नहीं है, कोई तीन नहीं है, तो सिंपल चीज देखनी है। अगर y हमारा सिंपल होता, यहाँ दो होता, यहाँ पे y होता, तो हम y की वैल्यू निकालते। ओके, तो ये देखो अगर y की वैल्यू निकालते तो अभी ये इस तरह बनती। तो ये बेटर है कि ये बेटर है, ये सिंपल वैल्यू है। अब उसके बाद क्या करना है, पहला जो स्टेप होता है वो है या तो आप x की वैल्यू निकालो या y की वैल्यू। इस तरह से या तो x की वैल्यू निकालो या y की वैल्यू निकालो। ये होता है फर्स्ट स्टेप, ये आपका पहला स्टेप। अब इसके बाद क्या करना होता है, आपने जब समीकरण दो से x की वैल्यू निकाली है तो आप उस वैल्यू को समीकरण दो में पुट नहीं करोगे, ठीक है। उसी इक्वेशन में x या y की जो भी वैल्यू आपने निकाली है, वैल्यू को मान बोलते हैं, ठीक है। उसी इक्वेशन में x या y की वैल्यू या मान नहीं भरोगे या रखोगे, ठीक है। पहले बेसिक समझना चाहिए, उसके बाद क्वेश्चन हम धड़ाधड़ कर लेंगे जल्दी से जल्दी, ठीक है। उसी इक्वेशन में x या y की वैल्यू, जो भी आपने वैल्यू निकाली है, मान लो आपने x की वैल्यू निकाली है तो हमने समीकरण दो लिया था तो वहां पे हम पुट नहीं करेंगे, हम इसको समीकरण एक में पुट करेंगे। अगर हमने y की वैल्यू निकाली होती तो हम इसको यहां पुट नहीं करते, हम इसको यहां पुट करते। ओके, ये बेसिक चीजें हैं जो आपको बहुत ही कम लोग बताएंगे। ओके, टाइम जितना मर्जी लगे, मेन चीज है कि स्टूडेंट को समझ आना चाहिए, सारे डाउट्स दूर होने चाहिए। ओके, तो ये भी आपको समझ आ गया कि उसी इक्वेशन में पुट नहीं करना है जिस इक्वेशन को आप चूज कर रहे हो। सिंपल। अब जो आपने वैल्यू निकाली है, जैसे हमने x की वैल्यू निकाली है, उसको हम पहली इक्वेशन में पुट करेंगे। पहले आप पहली इक्वेशन को लिख लो इस तरह से। हमने x की वैल्यू निकाल ली है तो सात ब्रैकेट लगाओ, जो x की वैल्यू उसको अंदर लिख दो। पहले इसको मल्टीप्लाई कर दो, ये बन गया इक्कीस चौदह वाई और यहाँ पंद्रह वाई दो। जो बिना y वाली टर्म उसको दूसरी तरफ ले जाओ, यहाँ पे आएगा ट्वेंटी नाइन वाई और वहां पे होगा दो माइनस इक्कीस minus twenty nine y equal to minus उन्नीस, माइनस से माइनस कट गया, y is equal to उन्नीस बटे उनतीस। कितना आया? उन्नीस बटे उनतीस। अब x की वैल्यू निकालनी है, जो आपने x की वैल्यू बनाई थी ना यहां से, उसमें आपने y की जगह वो वैल्यू पुट करनी है, ठीक है। तो x की वैल्यू आ जाएगी तीन माइनस दो गुना उन्नीस बटे उनतीस, ये आपके पास आएगी तीन minus thirty eight twenty nine. अब इसका एल सी एम करेंगे तो यह हमारे पास बनेगा Eighty seven minus thirty eight twenty nine, तो ये हमारे पास आएगा नौ, forty nine upon twenty nine. Okay, तो x हमारा आ गया forty nine by twenty nine और y हमारा आ गया उन्नीस बटे उनतीस। सिंपल। तो हर क्वेश्चन में आपने इसी तरह करना है, ठीक है। एक बार मैं आपको फिर से इसको बता देता हूं, आपको लगेगा कि सर बहुत ज्यादा टाइम लगाते हैं, टाइम लगाना जरूरी होता है, ओके, ताकि आपको एक ही वीडियो में जो ये पूरा कॉन्सेप्ट है वो समझ आता है, आपको बार बार ये वीडियो देखनी ही ना पड़े। ओके, पहला स्टेप x या y की वैल्यू निकालो। सबसे पहले क्या करना है, दोनों इक्वेशन को ध्यान से देखना है कि सिंपल वैल्यू कहाँ पे है। ओके, सिंपल वैल्यू देखने के बाद इक्वेशन वन या इक्वेशन टू को चूज करो, वहां से या x की वैल्यू निकालो या y की वैल्यू निकालो। जो भी आपने वैल्यू निकाली है, अगर आप इक्वेशन दो से x या y की वैल्यू बना रहे हो तो आपने उसकी वैल्यू इक्वेशन वन में पुट करनी है, और अगर आप इक्वेशन वन से x और y की वैल्यू बना रहे हो तो आपने उसको इक्वेशन टू में पुट करना है, ठीक है। सेम इक्वेशन में पुट नहीं करना है। ओके, कि अगर आप इक्वेशन दो से x या y की वैल्यू बना रहे हो तो आपने उसी में उसको पुट नहीं करना है, ठीक है। ओके, दो से बना रहे हो तो एक में पुट करना है, एक से बना रहे हो तो दो में पुट करना है। तो वैल्यूज पुट करने के बाद आपने क्या करना है, जो भी आपके पास आंसर आ रहे हैं, क्योंकि अगर आप x की वैल्यू पुट कर रहे हो तो आपका y की वैल्यू निकलेगी वहां से, अगर आप y की वैल्यू पुट कर रहे हो तो x की वैल्यू निकलेगी। जो भी वैल्यू आपके पास आएगी वहां से आपने दूसरा जो वेरिएबल होगा, जैसे आपने y की वैल्यू निकाल ली तो वहां से आप x की वैल्यू निकाल सकते हो, अगर आपने x की वैल्यू निकाल ली तो आप y की वैल्यू निकाल सकते हो। ओके, तो I hope आपको जो ये प्रतिस्थापन विधि है वो क्लियर हो गई होगी। अब हम लोग प्रश्नावली तीन पॉइंट तीन को शुरू करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर एक से स्टार्ट करते हैं। जो पहला क्वेश्चन है उसमें टोटल छह पार्ट्स दिए गए हैं। पहला जो क्वेश्चन है हमारा वो है x plus y is equal to fourteen और x minus y is equal to four. हमें यहाँ से इसमें प्रतिस्थापन विधि का यूज करके x और y की वैल्यू निकालनी है। दोनों समीकरण को ध्यान से देखो, दोनों ही सिंपल हमारे समीकरण है। हम लोग समीकरण दो की हेल्प लेंगे, ठीक है। x is equal to चार प्लस y, हमने x की वैल्यू निकाली इन टर्म्स ऑफ y। ये जो वैल्यू है उसको हम लोग समीकरण एक में पुट करेंगे, ठीक है। समीकरण एक में पुट करेंगे तो x की जगह क्या आएगा, चार plus y plus y equal to fourteen. बिना y वाली टर्म दूसरी तरफ, तो ये हो गया दो y चौदह माइनस चार हो गया दो y equal to दस, y is equal to ten by two five.
y की वैल्यू आ गई पांच। ये वैल्यू यहां पे पुट करो तो x is equal to चार प्लस पांच कितना आ गया नौ। x की वैल्यू आ गई नौ, y की वैल्यू आ गई पांच। हो गया सॉल्व। तो बेसिक समझने के बाद इनको सॉल्व करना बहुत ही आसान है, सिंपल। अब करते हैं इसका दूसरा पार्ट। अब जो उसमें दूसरा क्वेश्चन दिया है उसमें दिया है s minus t is equal to तीन, s by three plus t by two is equal to छः। हमें यहाँ से s और t की वैल्यू निकालनी है। ओके, आप बोलोगे कि सर आपने तो x और y की वैल्यू बताई है, तो वेरिएबल कोई भी दिया हो, अल्फाबेट कोई भी लिखा हो, ए बी लिखा हो, सी डी लिखा हो, एम एन लिखा हो, एक्स वाई लिखा हो, एस टी लिखा हो, पी क्यू कुछ भी लिखा हो, आपने सेम प्रोसेस फॉलो करना है, ठीक है। तो इस इक्वेशन को आप ध्यान से देखो, पहली इक्वेशन तो सिंपल है, दूसरी जो इक्वेशन है पहले इसमें एल सी एम करना पड़ेगा, उसके बाद इसको सिंपल फॉर्म में लाना पड़ेगा। तो ये दोनों एक टेबल में नहीं आते, डायरेक्ट इनको मल्टीप्लाई कर दो, छह हो गया। यहाँ पे देखो तीन से इसको भाग करेंगे आएगा दो, आएगा दो एस प्लस दो से इसको भाग करेंगे तीन आएगा, आएगा तीन टी इक्वल टू छः। ये छः उधर चला जाएगा, ये बनेगा दो एस प्लस तीन टी इक्वल टू छत्तीस। तो एक समीकरण वो है, दूसरा ये बना। अब दोनों में से देखो सिंपल कौन सा है, ऊपर वाला सिंपल है, ठीक है, s is equal to तीन प्लस टी, ये वैल्यू आई हमारे पास। इस वैल्यू को इसमें पुट करो तो दो s की जगह हम लिखेंगे तीन जमा t, ठीक है, ये प्लस है ये t है, ओके, यहाँ तीन टी, टी को मैं थोड़ा टेढ़ा कर रहा हूं ताकि आप इसको प्लस ना सोचो, ओके, छह जमा दो टी प्लस तीन t equal to thirty six. बिना टी वाली टर्म दूसरी तरफ, ये हो गया पांच टी is equal to छत्तीस माइनस छः, पांच टी इक्वल टू तीस, टी आ गया तीस बटे पांच यानी छः, टी आ गया छः। टी की वैल्यू को यहां पुट करो तो s is equal to तीन प्लस छः, ये आ गया नौ, तो s आ गया नौ, टी आ गया छः, नौ माइनस छः तीन दिया है ना, ओके, तो s और t की वैल्यू आ गई है नौ और छः। आगे बढ़ते हैं, करते हैं इसका तीसरा पार्ट। अब इसका तीसरा पार्ट, पहली क्वेश्चन है तीन x minus y equal to तीन, दूसरी क्वेश्चन है नौ एक्स माइनस तीन वाई इक्वल टू नौ। अगर आप दूसरी क्वेश्चन को ध्यान से देखो, इसको अगर आप तीन से डिवाइड कर दो तो ये बनेगी तीन x minus y equal to तीन। तो ये और ये इक्वेशन दोनों सेम है। जब भी आपके पास इक्वेशन सेम आती है तो उसमें आपके पास कोई भी हल नहीं होता है, कोई भी हल नहीं होता है।
क्योंकि जब आप यहां से x या y की वैल्यू दूसरी इक्वेशन में पुट करोगे तो जो वेरिएबल है वो कैंसिल हो जाएगा पूरा का पूरा, आपके पास सिर्फ नंबर बचेंगे, जिस कारण इसका कोई भी हल नहीं होगा। आपको करके बताता हूं, देखो तीन x minus y equal to तीन है ना, दूसरी इक्वेशन भी ऐसी है, है ना। अब देखो कोई भी क्वेश्चन ले लो, एक ही बात है। मान लो हम यहाँ से x की वैल्यू निकालते हैं, ठीक है, तो तीन x equal to तीन प्लस वाई बन गया, ये तीन वहां चला गया, तीन प्लस वाई बटे तीन। इस वैल्यू को इस इक्वेशन में पुट करो, ये देखो तीन तीन प्लस वाई यहाँ बटे तीन माइनस वाई, इस तरह से, है ना। अब देखो तीन से तीन कट गया, तीन plus y minus y equal to तीन, ये भी कट गया। जब कोई वेरिएबल नहीं बचा है कि हम क्या निकाल रहे हैं, क्या निकाल रहे हैं हम, ये तो हो गया तीन बराबर है तीन, ना यहाँ पे x है ना यहाँ पे y है, ओके। तो जब भी आपके जो समीकरण है वो एक जैसे हो तो उसका कोई भी हल नहीं निकलेगा, ओके। यहां से हम लोग x और y की वैल्यू नहीं निकाल सकते, तो इस बात को भी ध्यान में रखें। आगे बढ़ते हैं, इसका चौथा पार्ट करते हैं। अब इसका चौथा पार्ट, चौथे पार्ट में जो समीकरण दिए हैं वो इस प्रकार है, जीरो पॉइंट दो एक्स प्लस जीरो पॉइंट तीन वाई इक्वल टू एक पॉइंट तीन। दूसरा समीकरण है जीरो पॉइंट चार एक्स प्लस जीरो पॉइंट पांच वाई इक्वल टू दो पॉइंट तीन। अगर हमें इसको सॉल्व करना हो, हम दशमलव के साथ इसको सॉल्व कर सकते हैं, बट आपकी सुविधा के लिए हम इसे पहले सिंपल करेंगे, ठीक है। तो ये बना दो बटे दस एक्स, तीन बटे दस वाई, तेरह बटे दस। तो दस यहाँ भी कॉमन है वहां भी कॉमन है, तो ये बनेगा दो एक्स तीन वाई इक्वल टू तेरह, यहाँ दस यहाँ भी दस, दस से दस कट गया, आपका समीकरण बना दो एक्स प्लस तीन वाई इक्वल टू तेरह। ये बना पहला समीकरण। अब सेम वैसे दूसरे के लिए चार बटे दस एक्स पांच बटे दस वाई तेईस बटे दस, यहाँ भी दस बराबर है, कॉमन है ना सब में, ठीक है, यहाँ दस सब में कॉमन है, तो चार एक्स प्लस पांच वाई तेईस बटे दस, ये भी कट गया। दूसरा समीकरण क्या बना, चार एक्स प्लस पांच वाई इक्वल टू ट्वेंटी three. अब दोनों में देखो सिंपल कौन सा है, तो पहला वाला सिंपल है। यहां से हम लोग वैल्यू निकालेंगे x की value in term of y, okay. तो दो x is equal to तेरह माइनस तीन वाई और x is equal to तेरह माइनस वाई बटे दो। इस वैल्यू को आपने यहां पुट करना है, चार इंटू तेरह माइनस तीन वाई बटे दो प्लस पांच वाई ट्वेंटी थ्री, दो से चार कट गया, दो आ गया, दो गुना तेरह छब्बीस, माइनस का छः वाई पाँच वाई तेईस, छब्बीस चला जाएगा उधर, आएगा माइनस वाई तेईस माइनस छब्बीस minus y equal to minus तीन, वाई इक्वल टू तीन। वाई की वैल्यू आ गई तीन। अब x की वैल्यू कैसे आएगी, ये तीन यहां पुट करेंगे, तेरह माइनस तीन गुना तीन बटे दो, तेरह माइनस नौ बटे दो कितना आएगा दो, x आ गया दो, y आ गया तीन। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब इसका पांचवा पार्ट, इसमें दिया अंडर रूट दो x plus under root तीन y equal to zero, under root तीन x minus under root eight y is equal to zero. तो कोई भी क्वेश्चन ले लो, दूसरी क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है। तो अंडर रूट तीन x equal to under root आठ वाई और x की वैल्यू आएगी अंडर रूट आठ बटे अंडर रूट तीन वाई, ये वैल्यू आएगी आएगी ना, ठीक है। इस वैल्यू को हम लोग पहली क्वेश्चन में पुट करेंगे तो ये बनेगा अंडर रूट दो इंटू अंडर रूट आठ बटे अंडर रूट तीन वाई अंडर रूट तीन वाई जीरो। ओके, तो यहां से देखो ये हमारा बनेगा अंडर रूट सोलह अंडर रूट तीन वाई अंडर रूट तीन वाई इक्वल टू जीरो, और ये हमारा बनेगा चार वाई, ठीक है, कितना बनेगा चार वाई। और जब हम इसका एल सी एम कर देंगे तो ये हमारा बनेगा अंडर रूट नौ यानी कि तीन वाई, और जो हमारा अपॉन में था वो चला जाएगा दूसरी तरफ, ये बनेगा जीरो। तो ये आ गया सात वाई इक्वल टू जीरो, तो y आ गया जीरो बटे सात यानी जीरो। जब हमारा y zero है, इस वैल्यू को जब हम यहाँ पुट करेंगे तो ये क्या कितना बनेगा देखो, अंडर रूट आठ बटे अंडर रूट तीन इंटू जीरो, तो x भी आ गया जीरो, y भी आ गया जीरो। ओके, x भी जीरो y भी जीरो। हमें पहले क्वेश्चन का छठा पार्ट, यहाँ पे समीकरण है वो इस तरह दिए गए हैं, तीन एक्स बटे दो माइनस पांच वाई बटे तीन इक्वल टू माइनस दो, एक्स बटे तीन प्लस वाई बटे दो इक्वल टू तेरह बटे छः। तो पहले इसका एल सी एम करते हैं, समीकरण को सिंपल बनाते हैं। ओके, तो आगे कोई करते हैं इसको सॉल्व। ये हमारा बनेगा देखो, ये आ गया छः, ऊपर आएगा तीन गुना तीन नौ एक्स माइनस दस वाई इक्वल टू माइनस दो, इस तरह बनेगा। ये हमारा बनेगा नौ एक्स माइनस दस वाई माइनस बारह। पहला समीकरण ये, दूसरा देखो यहाँ पे भी आएगा नीचे छः दो एक्स तीन वाई इक्वल टू तेरह बटे छः, छः से छः कट गया, आपका समीकरण आया दो एक्स प्लस तीन वाई इक्वल टू तेरह। समीकरण एक और दो दोनों आ चुके हैं। अब समीकरण दो लेते हैं तो दो एक्स is equal to तेरह माइनस तीन y, x is equal to तेरह माइनस तीन वाई बटे दो। इस वैल्यू को पहले समीकरण में पुट करो, ये बनेगा नौ इंटू तेरह माइनस तीन वाई, यहाँ पे दो, ten y equal to minus twelve. तो ये कटेगा तो है नहीं, ठीक है, तो पहले इसको मल्टीप्लाई कर लो, ये बनेगा तेरह ना एक सौ सत्रह माइनस सत्ताईस वाई बटे दो माइनस टेन वाई माइनस का बारह। तो पहले जब एल सी एम करेंगे तो ये बनेगा एक सौ सत्रह माइनस सत्ताईस y minus twenty y upon में टू इक्वल टू माइनस का बारह। ये उधर चला जाएगा, ये बनेगा एक सौ सत्रह माइनस ये हो गया सत्ताईस और बीस फोर्टी सेवन वाई माइनस बारह गुना दो, तो ये हो गया minus forty seven y is equal to ये माइनस चौबीस, ये उधर चला गया माइनस एक सौ सत्रह, ये बन गया minus forty seven y equal to minus एक सौ इकतालीस, ये कट गया, y is equal to एक सौ इकतालीस बटे सैंतालीस, ये आ गया तीन, y की वैल्यू आ गई तीन, कितनी आई तीन। तो इस तीन को कहाँ पुट करना है, इधर, ये बनेगा x is equal to तेरह माइनस नौ बटे दो, x is equal to चार बटे दो दो, x आ गया दो, y आ गया तीन। ओके, इसी के साथ क्वेश्चन नंबर एक होता है कंप्लीट। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की ओर। क्वेश्चन नंबर दो में हमें दो समीकरण दिए, यहां से जो ये तीसरा समीकरण है इससे हमें m की वैल्यू निकालनी है। ओके, तो समीकरण एक है हमारे पास दो एक्स प्लस तीन वाई इक्वल टू ग्यारह और दूसरा समीकरण है दो एक्स माइनस चार वाई माइनस चौबीस। यहाँ पे अगर हम इसको दो से भाग कर दें, दो से भाग कर दें तो ये बनेगा x minus दो वाई माइनस बारह, ये बनेगा। यहीं से हम x की वैल्यू निकाल सकते हैं, x is equal to minus बारह प्लस दो वाई। इस वैल्यू को हम पुट करेंगे यहाँ पे, ये बनेगा दो इंटू माइनस बारह प्लस दो वाई प्लस तीन वाई इक्वल टू ग्यारह, माइनस चौबीस चार वाई प्लस तीन वाई इक्वल टू ग्यारह, ये चला जाएगा उधर, ये बनेगा सात वाई इक्वल टू ग्यारह प्लस चौबीस, ये आ गया सात वाई इक्वल टू पैंतीस, y equal to पैंतीस बटे सात पाँच।
y की वैल्यू आ गई पांच, इस वैल्यू को पुट करेंगे इधर, x is equal to minus बारह प्लस दो गुना पाँच, माइनस बारह प्लस दस माइनस का दो, x आ गया माइनस का दो, y आ गया पाँच, इसको पुट करेंगे यहाँ पे, देखते हैं क्या आता है। Y हमारा पाँच is equal to m into minus दो प्लस तीन, तीन इधर आ जाएगा, पाँच माइनस तीन माइनस का दो एम, तो ये हमारे पास आ गया दो इक्वल टू माइनस का दो एम या माइनस दो एम इक्वल टू दो, m is equal to minus दो बटे दो माइनस एक, m की वैल्यू आ गई माइनस एक, m की वैल्यू आ गई माइनस एक। अब रहता हमारे पास क्वेश्चन नंबर तीन, जिसके पांच सब पार्ट्स हैं। ओके, उसको सॉल्व करते हैं। तीसरे क्वेश्चन का जो पहला पार्ट है उसमें क्या कहता है, दो संख्याओं का अंतर छब्बीस है और एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, तो हमें दोनों संख्या ज्ञात करनी है, मीन्स हमें x और y निकालना है। ओके, तो पहले ये कहता है दो संख्याओं का अंतर छब्बीस है, x minus y equal to छब्बीस, और उसके बाद ये कहता है कि एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, तो x minus तीन y equal to zero कर लो। यहां से आपके पास x की वैल्यू आ गई इन टर्म ऑफ y, इसको पुट करो यहाँ पे, आएगा तीन y minus y आएगा दो y छब्बीस, y is equal to छब्बीस बटे दो तेरह, y की वैल्यू आ गई तेरह, इस वैल्यू को पुट करेंगे यहाँ पे तो x is equal to तीन गुना तेरह उनतालीस, x आ गया थर्टी नाइन, y आ गया थर्टीन। ओके, अब देखते हैं x minus Y छब्बीस आता है कि नहीं, तो उनतालीस माइनस तेरह आ गया छब्बीस। ओके, और ये y की तीन गुनी भी है, ठीक है, तो आपके आंसर है x बराबर है थर्टी नाइन, y बराबर है तेरह। करते हैं इसका दूसरा पार्ट। अब इसका दूसरा पार्ट, दो संपूरक कोणों में बड़ा कोण छोटे कोण से अठारह डिग्री अधिक है, तो हमें वो कोण ज्ञात करने हैं। तो संपूरक कोण क्या होते हैं, एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है, दो कोण दिया है ना, तो x plus Y एक सौ अस्सी डिग्री या एक सौ अस्सी, ठीक है, x plus y equal to एक सौ अस्सी। अब ये कहता है कि जो बड़ा कोण है वो छोटे से अठारह अधिक है, तो x minus y equal to eighteen. Okay, अठारह अधिक है ना इससे, तो ये हमारे पास आ गया दो समीकरण। अब दूसरा समीकरण लेते हैं, तो x is equal to अठारह प्लस वाई, इस वैल्यू को पुट करो ऊपर, ये बनेगा अठारह plus y plus y one eighty, ये चला जाएगा उधर, जाएगा टू वाई एक सौ अस्सी माइनस अठारह, दो वाई बराबर है one six two, y is equal to one six two by two eight one. तो y आ गया एटी वन, x की वैल्यू क्या आएगी अठारह plus eighty one ninety nine. तो x आ गया नाइन्टी नाइन डिग्री और y आ गया एट्टी वन डिग्री। हो गया, दोनों का टोटल हो गया एक सौ अस्सी। तो आपके आंसर है नाइन्टी नाइन डिग्री और एट्टी वन डिग्री। अब करते हैं इसका तीसरा पार्ट। अब इसका तीसरा पार्ट, एक क्रिकेट टीम के कोच ने सात बल्ले तथा छह गेंदे अठतीस सौ में खरीदी। बाद में उसने तीन बैट और पांच गेंद सत्रह सौ पचास में खरीदी। प्रत्येक बैट और प्रत्येक बॉल का मूल्य ज्ञात करना है। तो सबसे पहले जो बैट है उसके लिए हम x लेंगे, बॉल के लिए y लेंगे। तो सात एक्स प्लस छः वाई इक्वल टू अठतीस सौ, और दूसरा समीकरण है तीन एक्स जमा पांच वाई सत्रह सौ पचास। ओके, तो हम लोग क्या करते हैं, दूसरा समीकरण लेते हैं, यहां से हम वैल्यू निकालते हैं x की, सत्रह सौ पचास माइनस पांच y, x is equal to सत्रह सौ पचास माइनस पांच वाई बटे तीन। इस वैल्यू को पुट करेंगे यहाँ पे, ये बनेगा सात इंटू सत्रह सौ पचास माइनस पांच वाई बटे तीन प्लस छः वाई इक्वल टू अठतीस सौ। तो ये हमारा बनेगा, देखो सात गुना सत्रह सौ पचास माइनस सात गुना पांच वाई बटे तीन है ना यहाँ पे, ठीक है, और ये छः वाई इक्वल टू अठतीस सौ। ये हमारा बनेगा बारह हजार दो सौ पचास, ठीक है, ये बनेगा पैंतीस वाई, तीन से इसको कर दो मल्टीप्लाई, ये भी हो गया अठारह वाई बटे तीन इक्वल टू अठतीस सौ। एल सी एम भी कर दिया मैंने साथ में, ठीक है। अब ये तीन उधर चला जाएगा तो ये बनेगा देखो बारह हजार दो सौ पचास माइनस सत्रह वाई इक्वल टू अठतीस सौ गुना तीन, ये बनेगा बारह दो सौ पचास माइनस सत्रह वाई, ये बनेगा जीरो जीरो चार ग्यारह, ग्यारह हजार चार सौ, ये उधर चला जाएगा, ये बना माइनस सत्रह वाई ग्यारह चार सौ माइनस बारह पचास, ठीक है। ये हमारा आएगा माइनस सत्रह वाई इक्वल टू माइनस आठ सौ पचास, माइनस से माइनस कट गया, y is equal to आठ सौ पचास बटे सत्रह फिफ्टी, ठीक है, y आ गया पचास। इस वैल्यू को पुट करेंगे यहाँ पे तो x is equal to सत्रह सौ पचास माइनस पाँच गुना पचास बटे तीन, सत्रह सौ पचास माइनस टू फिफ्टी, ये आ गया पंद्रह सौ बटे तीन, पाँच सौ। तो x आ गया पाँच सौ, y आ गया पचास, यानी एक बैट का मूल्य है पाँच सौ रुपये और एक बॉल का मूल्य है पचास रुपये। ठीक है, तो इसका तीसरा पार्ट भी होता है सॉल्व। अब रहते हैं तीन पार्ट और। अब इसका चौथा पार्ट इसमें हमें दिया है, एक नगर में टैक्सी के भाड़े में एक नियत भाड़े के अतिरिक्त चली गई दूरी पर भाड़ा सम्मिलित किया जाता है। दस किलोमीटर दूरी के लिए भाड़ा एक सौ पाँच है तथा पंद्रह किलोमीटर के लिए भाड़ा एक सौ पचपन है। नियत भाड़ा तथा प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या है? एक व्यक्ति को पच्चीस किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा? ओके, पहले समीकरण बना लेते हैं। सबसे पहले कहता है कि दस किलोमीटर दूरी के लिए उसे एक सौ पाँच रुपए देने होते हैं, तो x plus दस वाई इक्वल टू एक सौ पाँच और दूसरा है x plus पंद्रह वाई इक्वल टू एक सौ पचपन। ठीक है, दो समीकरण ही आ चुके हैं। तो यहां से आप किसी भी समीकरण को चूज कर लो। हम करते हैं चूज इसको, x is equal to एक सौ पचपन माइनस पंद्रह वाई, इस वैल्यू को यहाँ पुट करो, यह आएगा एक सौ पचपन माइनस पंद्रह y plus ten y equal to एक सौ पाँच, आएगा माइनस पाँच वाई, एक सौ पाँच माइनस एक सौ पचपन, ये आएगा माइनस का पचास, y is equal to पचास बटे पाँच दस, y की वैल्यू आ गई दस, इस वैल्यू को पुट करो यहाँ पे, x is equal to एक सौ पचपन माइनस पंद्रह गुना दस, x is equal to एक सौ पचपन माइनस एक सौ पचास पाँच, x आ गया पाँच, y आ गया टेन। ठीक है, x आ गया पाँच, y आ गया टेन, तो x और y हमने निकाल लिए। अब ये कहता है कि पच्चीस किलोमीटर यात्रा करने के लिए उसको कितना पैसा देना होगा। तो थोड़ा सा ध्यान लगाइए कि जब वो दस किलोमीटर सफर करता है तो उसको एक सौ पाँच रुपए देने होते हैं, और जब वो पंद्रह किलोमीटर सफर करता है तो उसे एक सौ पचपन रुपए देने होते हैं। ठीक है, कितने देने होते हैं? एक सौ पचपन। तो अगर आप यहाँ ध्यान से देखो, पंद्रह किलोमीटर माइनस दस किलोमीटर करो, उसी तरह एक सौ पचपन माइनस एक सौ पाँच करो, यह आपका आ गया पांच किलोमीटर इक्वल टू पचास और एक किलोमीटर इक्वल टू पचास बटा।
पचास बटे पाँच यानी दस। तो एक किलोमीटर एक्स्ट्रा के उसके दस रुपए देने पड़ेंगे, यानी एक किलोमीटर का वो दस रुपए ले रहा है। अब यहाँ पे देखो दस से पंद्रह कितना गैप है, पांच किलोमीटर का गैप है, ठीक है। तो उसने क्या किया, एक सौ पांच में पचास ऐड कर दिए, मतलब दस गुना पांच किया, पचास हो गया, ये एक सौ पचपन बन गया। पंद्रह किलोमीटर पे कितना आया, एक सौ पचपन। अब पंद्रह में पांच ऐड करो, ठीक है, ये बनेगा बीस किलोमीटर, बीस किलोमीटर बनेगा, यानी एक सौ पचपन में फिर पचास ऐड करो, दो सौ पांच बना। अब इसमें फिर पांच ऐड करो तो बना पच्चीस किलोमीटर। अब आपका आंसर आने वाला है, ठीक है, दो सौ पांच में पचास ऐड करो दो सौ पचपन, तो उसको पच्चीस किलोमीटर के लिए दो सौ पचपन रुपए देने होंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं, इसका अगला पार्ट करते हैं। तो इसका जो पांचवा पार्ट है वो है, यदि किसी भिन्न के अंश और हर दोनों में दो जोड़ दिया जाए तो वह नौ बटे ग्यारह हो जाती है, और अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए तो वो पांच बटे छः हो जाती है। हमें वो भिन्न ज्ञात करनी है, मीन्स एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। तो पहले ये कहता है कि अगर अंश और हर दोनों में दो जोड़ दिया जाए तो वो नौ बटे ग्यारह हो जाती है, और अगर उनमें तीन जोड़ दिया जाए तो वो पांच बटे छह हो जाती है। पहले हम इनको सिंपल करेंगे, ठीक है। ये हमारा बनेगा ग्यारह एक्स प्लस वाई और ये बनेगा नौ वाई प्लस अठारह। क्रॉस मल्टीप्लाई किया, ठीक है, ग्यारह एक्स माइनस नौ वाई इक्वल टू अठारह माइनस बाईस, ये बन गया ग्यारह एक्स माइनस नौ वाई माइनस चार। पहला समीकरण ये बना, यहाँ पे भी ऐसे ही करेंगे, ये आ गया छः एक्स प्लस अठारह पाँच वाई प्लस पंद्रह, ये आ गया छः एक्स माइनस पाँच वाई पंद्रह माइनस अठारह, छः एक्स माइनस पाँच वाई इक्वल टू माइनस तीन। दोनों समीकरण आ चुके हैं। इस समीकरण से हम x की वैल्यू निकालते हैं। छः x is equal to minus तीन प्लस पाँच y, x is equal to minus तीन पाँच वाई बटे छः। इस वैल्यू को पुट करेंगे यहाँ पे, ये बनेगा ग्यारह इंटू माइनस तीन प्लस पाँच वाई बटे छः माइनस नौ वाई इक्वल टू माइनस चार। इसको सॉल्व करेंगे, ये बनेगा माइनस तैतीस प्लस पचपन वाई, छः से इसको मल्टीप्लाई कर दो, ये होगा माइनस का चौवन वाई, और छः को दूसरी तरफ भी ले जाओ, ठीक है, ये हो गया माइनस चौबीस। दो स्टेप मैंने एक साथ ही कर दिए, ओके। ये हो गया माइनस तैतीस plus y equal to minus चौबीस, तैतीस उधर चला जाएगा, y equal to minus चौबीस प्लस तैतीस।
y equal to now, y हमारा आ गया नौ, यहां से x की वैल्यू निकालेंगे, माइनस तीन प्लस पाँच गुना नौ बटे छः माइनस तीन प्लस पैंतालीस बटे छः, फोर्टी टू बाय सिक्स सात, तो x आ गया सात, y आ गया नौ, x बटे y जो हमारा भिन्न है वो क्या बनेगा, हमारा भिन्न बनेगा और x x upon y यानी सात बटे नौ। ओके, सात जमा दो नौ, नौ जमा दो ग्यारह, नौ बटे ग्यारह बन गया, सात जमा तीन दस हो गया, नौ जमा तीन बारह हो गया, तो पांच बटे छः। ओके, तो आपकी जो वैल्यू है वो करेक्ट है। अब करते हैं इसका आखिरी पार्ट। अब इसका आखिरी पार्ट, पांच वर्ष बाद जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु से तीन गुनी हो जाएगी और पांच वर्ष पूर्व जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु की सात गुनी थी, उनकी वर्तमान आयु निकालनी है। तो जो भी एज वाले क्वेश्चन आपको दिए जाते हैं उसमें आपने क्या करना होता है, अगर आपसे कहा जाए कि पांच वर्ष पूर्व, तो मीन्स x minus जितने भी साल कहे जाए उसको माइनस कर दो और दूसरी तरफ भी उसको माइनस कर दो। इसी के साथ वो कहता है कि पांच वर्ष पूर्व जो जैकब है उसकी जो आयु है वो उसके पुत्र की सात गुनी थी, ठीक है। तो ये होगी जैकब की आयु x minus पांच, ये हो गया y minus पांच इंटू सात, ठीक है, सात गुनी बोल रहा है ना। अब ये बोलता पांच वर्ष बाद, तो x plus पांच इक्वल टू y plus पांच कितनी हो जाएगी, तीन गुनी, तो इंटू तीन। समीकरण क्या बनेगा, x minus पांच इक्वल टू सात y minus पैंतीस और x minus सात y equal to minus पैंतीस प्लस पांच, x minus सात y equal to minus का तीस। ये बना एक समीकरण और यहां से ये बनेगा x plus पांच तीन y plus पंद्रह, x minus तीन y पंद्रह माइनस पांच, ये बन गया दूसरा समीकरण। यहां से x की वैल्यू निकालो, दस प्लस तीन वाई, इसको पुट करो यहाँ पे आपका बनेगा दस प्लस तीन वाई माइनस सात y equal to minus का तीस, ये हमारा बनेगा माइनस चार y equal to minus का तीस माइनस का दस माइनस चार y equal to minus चालीस, y is equal to चालीस बटे चार दस, तो y आ गया दस, x कितना आएगा दस प्लस तीन गुना दस प्लस तीन गुना दस, ये बन गया दस प्लस तीस चालीस। एक्स आ गया चालीस, वाई आ गया दस। ओके, तो जेकब की आयु है चालीस वर्ष, उसके पुत्र की आयु है दस वर्ष। ओके, तो यही था हमारा आज का टॉपिक। आज के इस वीडियो में हमने सीखा किस तरह से हम लोग प्रतिस्थापन विधि का यूज करके एक्स और वाई की वैल्यूज को निकालते हैं। तो प्रश्नावली तीन पॉइंट तीन में हमने टोटल तेरह क्वेश्चन सॉल्व किए हैं और इन तेरह क्वेश्चन को हमने बहुत ही अच्छे वे में और इजी वे में आपको समझाया। ओके, तो जितने भी स्टूडेंट class tenth में पढ़ते हैं इस वीडियो को पूरा देखने का ट्राई कीजिएगा। इस वीडियो से आप लोग अपने फाइनल एग्जाम के लिए भी प्रिपरेशन कर सकते हो। तो ऐसी मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो इस वीडियो से आपने अगर कुछ भी नया सीखा है, आपको कुछ इन्फॉर्मेटिव लगा है, सबसे पहले इस वीडियो को पूरा देखने का ट्राई कीजिएगा। और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मेरा एक विजन है कि मेरे चैनल पे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट कनेक्ट कर पाएँ और मैथमेटिक्स को एक नए वे में सीख पाएँ, वो भी बिल्कुल फ्री। ओके, तो आज के इस वीडियो में हम लोग इतना ही करेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में प्रश्नावली तीन पॉइंट चार के साथ।